हेलो मेंबर्स एंड आज हमने चंबल फर्टिलाइजर को trade किया था। trade करने से पहले अपने TELEGRAM CHANNEL पर, फ्री TELEGRAM CHANNEL पर मॉर्निंग में अपडेट कर दिया था। बाई साइड में देखना होगा और कहाँ से देखना है यही बता दिया था, तो आप TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हो। And highs lows, highs again lows और ये हाइज, इस हाई को ही मार्क किया था आज हमने trade करने के लिए और इसी लेवल से हमने trade किया था। किस तरह से trade किया था, पाँच पाँच रुपए पर इसके बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, अभी उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। एंट्री लेने के कंफर्मेशंस क्या हो सकते हैं किसी भी stocks के अंदर, इसके ऊपर एक डिस्कशन करेंगे। आप यहाँ पर देख रहे होगे हमारे पास कुछ ब्लू कलर की लाइंस मार्क्ड हैं, जैसे कि एक ये मेरा लेवल हो गया और अप साइड में देखिए ब्लू कलर्स की दो लाइन्स हैं, हाइज। इसके बाद में देखिए प्राइस ने एक ब्रेकआउट करने के बाद में अप साइड का मोमेंटम हम लोगों को दिखाया था। लाइक कि अगर हम यहाँ से इसको देखते हैं फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर, या इवन एक रेंज मार्क कर लेते हैं पहले, ये वाली देखिए, ये अपना एक स्विंग पॉइंट है। अब ये स्विंग पॉइंट क्यों मेरे लिए इंपॉर्टेंट होता है, दो रीजंस हैं बड़े इसके। लोअर टाइम फ्रेम पर आएंगे एंड लोअर टाइम फ्रेम पर नेट स्लो हो गया है थोड़ा सा, एग्जैक्ट ठीक है। सो लोअर टाइम फ्रेम पर यहाँ पर आप देखिए मॉर्निंग में प्राइस ने एक स्विंग बनाया था, इस रेंज को डिलीट करते हैं, परफेक्ट। अब इस स्विंग के पास में जैसे ही प्राइस ने हमको हमारे एंट्री के कंफर्मेशन दिए, अभी एंट्री के कंफर्मेशन के ऊपर भी डिस्कशन करेंगे, किसी भी स्टॉक के ऊपर जब हमें trade करना हो सकता है, एंट्री लेनी हो सकती है, तो हम कैसे लेंगे। फिलहाल चंबल फर्टिलाइजर के ऊपर नजर डालते हैं, एक ये हमारा रेजिस्टेंस पॉइंट एंड यहाँ पर एक एरो लेते हैं सबसे पहले। सो ओके, इस रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट के बाद में एक रिट्रेसमेंट और अगेन सेम कैंडल, ये वाली कैंडल, ये मेरी एंट्री की कैंडल थी। एक रिट्रेसमेंट के बाद में यहाँ से हमने अपना trade एग्जीक्यूट किया और किस तरह से हमने टारगेट आइडेंटिफाई किए थे 367.70 के। सो, ये, अ, 364 एक्चुअली 364.70, because just यहाँ पर देखिए 370 और 375 रुपीज़ का लेवल है। ये फाइव फाइव रुपीज़ के कुछ पॉइंट्स हैं जो कि राउंड फिगर्स में किसी भी स्टॉक को जब हम trade एग्जीक्यूट करते हैं तो वहाँ पर बहुत हेल्प करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले ट्रेड बुक अपनी ओपन करेंगे। बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, रिकॉर्ड करने में, एडिट करने में, आप लोगों तक पहुँचाने में, और इसके बदले में हमें आपसे सिर्फ एक लाइक की उम्मीद होती है। सो अगर वीडियो से आपको कुछ वैल्यू मिलती है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा। आज का ओवरऑल जो आप हमारा प्रॉफिट देख, देख सकते हो 16,000 के अराउंड हमने अपना प्रॉफिट बुक किया था। सो परफेक्ट, ठीक है। एंड 16,000 के प्रॉफिट के अराउंड और भी हमको बड़ा प्रॉफिट दिख रहा था, जैसे कि ऑर्डर बुक ओपन करेंगे, देखिए टोटल जो हमारी क्वांटिटीज़ हैं 25,000 क्वांटिटीज, 2500 क्वांटिटीज, लगभग ढाई हज़ार क्वांटिटीज़ का trade हमने एग्जीक्यूट किया था अपना। 358.30 पर क्वांटिटीज एग्जीक्यूट की थी, 357.10 पर स्टॉप लॉस था। हमने इसके अंदर जो प्रॉफिट बुक किया 364.70 पर सारे प्रॉफिट्स बुक कर लिए, परफेक्ट। सो ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट रहा और जिस तरह से हमने trade अपना ये एग्जीक्यूट किया था, अभी जिस तरह से हमने बताया कि trade एग्जीक्यूट करने से पहले अपने TELEGRAM CHANNEL पर मॉर्निंग में ही अपडेट कर दिया था कि इस स्टॉक को हम देख रहे हैं और बाई साइड में ही देख रहे हैं, सेम स्टॉक हमने trade भी किया। वापस से पोजीशन बुक ओपन करते हैं, परफेक्ट। सो इसको एक बार रिफ्रेश भी एक बार फिर से कर लेते हैं, परफेक्ट। तो 16,000 का प्रॉफिट है। एंड अभी चार्ट्स के ऊपर चलते हैं और चार्ट पर ये देखने की कोशिश करते हैं कि किसी भी स्टॉक के अंदर जब हमें एंट्री लेनी होती है तो कौन-कौन से प्रोस्पेक्टिव होते हैं, कैसे हमें उसको देखना चाहिए, और एक एनालिसिस करने से पहले, trade के अंदर एंट्री करने से पहले कौन-कौन से पॉइंट से या कौन-कौन से चेकआउट्स होते हैं जहां से अपने चार्ट्स को हमें निकालना होता है।
अभी जैसा हमने बताया, चंबल फर्टिलाइज़र है या कोई भी स्टॉक है एक्स वाई जेड इंडिगो वगैरह trade करने के पीछे के कौन कौन से रीज़न होते हैं जब हम किसी भी एक स्टॉक को trade करना चाहते हैं या फिर उसके अंदर हम एंट्री बनाना चाह रहे हैं, स्विंग हो या फिर इन्वेस्टमेंट या आपका intraday trading.
हो गया।
हमें अगर किसी स्टॉक को trade करना है ना, तो सबसे पहली चीज़ तो उसके अंदर हमारे पास हायर टाइम फ्रेम के लेवल्स होने चाहिए। जब हम हायर टाइम फ्रेम्स के अपने लेवल्स डिफाइंड कर लेते हैं, लाइक कि ये मेरे कुछ अपने पॉइंट्स हैं, बट अगेन प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया, और ऐसे करते करते यहाँ पर हुआ क्या है कि ये वाला जो हमारा एरिया बना, स्विंग पॉइंट बना।
नीचे की तरफ आ गया।
ये एनालिसिस से देखिए किसी भी स्टॉक को जब आपको trade करना है, अब ये जो मेरा स्विंग एरिया बना, अब यहाँ पर हो क्या रहा है कि trade एग्जीक्यूट करने के लिए सिंपली हम एक स्विंग, सिंपली एक स्विंग की तलाश में रहते हैं। या तो हमें डे टाइम फ्रेम पर कोई स्विंग्स मिल जाए या हमारे कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स मिल जाए जहाँ से हम trade एग्जीक्यूट करें, तो एक मूवमेंट की उम्मीद हमारे अंदर बनी रहे कि यहाँ से हम एक मूव कैच कर सकते हैं। हायर टाइम फ्रेम पर ये चीज़ हमने देख ली। अब इंपॉर्टेंट जितने भी लेवल्स हमें निकालने हैं वो डे टाइम फ्रेम के लेवल्स के अकॉर्डिंग ही निकालने होंगे आपको। अब लोअर टाइम फ्रेम में क्या होता है कि लाइक यहाँ पर अपना कोई एक एरिया है और हमने इसको मार्क कर लिया आगे तक। ये मेरा पॉइंट निकला थ्री थ्री फाइव, जस्ट इमेजिन ये हमारा थ्री थ्री फाइव रुपीज़ का एक लेवल है। अब यहाँ से हमें trade एग्जीक्यूट करना है, ये हमें देखना होगा कि प्राइस के अंदर आपको बाइंग करनी है, सेलिंग करनी है। जैसे आज मॉर्निंग में हमने इन्फॉर्म किया था कि हम लोग इस लेवल के ऊपर अपने एंट्री के कंफर्मेशंस लेंगे और यहाँ से अपना trade एग्जीक्यूट कर देंगे। बाई साइड में ही जाना, ये भी क्लियर था चंबल फर्टिलाइज़र के अंदर। अच्छा, चंबल फर्टिलाइज़र को हमने trade सिलेक्ट क्यों किया? क्योंकि जब आप देखोगे चंबल फर्टिलाइज़र को लगातार अगर आप मार्केट को, मार्केट में बने रहते हो, उसकी अपडेट्स लेते रहते हो, तो आपको मालूम होगा चंबल फर्टिलाइज़र के अंदर पिछले तीन चार दिन से भयंकर न्यूज़ चल रही है, एक अच्छी खासी न्यूज़ चल रही है। एंड जी न्यूज़ पर भी ये स्टॉक आज मॉर्निंग में ही सजेस्ट किया गया था। ये देखिए, ये आज मॉर्निंग का है, चंबल फर्टिलाइज़र 358.20 बाई साइड की तरफ ये लोग सजेस्ट कर रहे थे, जी सी एन बी सी आवाज़ में, सॉरी। और जब आप इसको गूगल करोगे तो चंबल फर्टिलाइज़र के अंदर की और न्यूज़ेस आपको मिल जाएंगे। चंबल फर्टिलाइज़र काफ़ी अच्छे बुलिश मूव में है। ये रीज़न था कि हम इसके अंदर एक लेवल का वेट कर रहे थे, क्योंकि जब हमें कोई trade एग्जीक्यूट करना होता है तो हम हमेशा कहते हैं आपसे कि अपने लेवल का वेट करना है। अभी डे टाइम फ्रेम पर जब आप चंबल फर्टिलाइज़र को देखोगे तो आपको बहुत अच्छा एक इंपॉर्टेंट लेवल नजर आ जाएगा जहां से हमने trade एग्जीक्यूट किया अपना। अब ये मेरा डे टाइम फ्रेम का लेवल, जब हम आपसे कहते हैं कि आपको trade एग्जीक्यूट करना है और अपने एंट्री के कंफर्मेशंस लेने हैं, तो इसका रीज़न होता है कि आपको अपने लेवल्स के पास में कोई भी कंफर्मेशंस लेने हैं, कोई भी। लाइक अगर हमें बाई साइड में जाना है तो आपको बाई साइड के मोमेंटम्स, मतलब बुलिश फॉर्मेशंस, कई सारी बुलिश फॉर्मेशंस, बुलिश फॉर्मेशन और बेरिश फॉर्मेशंस ये आपको मालूम होगी। नहीं है तो बहुत सारी बुक्स आपको मिल जाएंगी, बहुत सारे वीडियोस यूट्यूब पर मिल जाएंगे, काफ़ी सारे आपको बुलिश और बेरिश आप लोगों को ऑलरेडी मालूम भी होगा। अब जैसे अभी हम बताएं तो बुलिश इंगल्फिंग हो गया, ट्वीजर बॉटम हो गया, हैमर हो गया, ड्रैगन फ्लाई डोजी हो गया, इन्वर्टेड हैमर हो गया, मॉर्निंग स्टार हो गया, थ्री सोल्जर्स हो गया, तमाम तरह के आपको फॉर्मेशंस मिल जाएंगे जो बुलिश होते हैं, है ना। बेरिश में आप जस्ट इसका रिवर्सल कर दो, बेरिश इंगल्फिंग, ट्वीजर टॉप, आपका हैंगिंग मैन हो जाएगा, ग्रेव ग्रेव स्टैंड डोजी हो जाएगा, शूटिंग स्टार है, इवनिंग स्टार है, तमाम तरह के फॉर्मेशंस आपको मिल जाएंगे।
मदर कैंडल हो गया। बाई करना है तो किसी भी बुलिश फॉर्मेशन के बन जाने के बाद में हम उसके अप साइड की तरफ ब्रेकआउट होने का वेट करते हैं। जैसे कि ये फॉर्मेशन बन गई, ये एक मेरी मदर कैंडल है। अब अगर हमें बाई करना तो एक बुलिश फॉर्मेशन की हमें तलाश रहती है, हम एक बुलिश फॉर्मेशन फाइंड करते हैं और जैसे प्राइस यहाँ पर अप साइड का मोमेंटम दिखाएगा हम अपनी एंट्री ले लेते हैं। ये डिपेंड करता है मार्केट कंडीशंस के ऊपर, उस वक्त की मार्केट कंडीशन क्या है, एक सेंटिमेंट क्या चल रहा है, क्योंकि मालूम होना चाहिए कि किसी स्टॉक के अंदर जब हम बाइंग या सेलिंग कर रहे हैं तो एक ओवरव्यू हमें उस स्टॉक का ले लेना चाहिए। ऐसा नहीं कि कहीं पर भी आपने बुलिश फॉर्मेशन देख ली, बेरिश फॉर्मेशन देख ली और trade एग्जीक्यूट कर दिया, तब तो आप फंस जाओगे, बुरी तरह से फंसोगे। कि कोई भी एक डे टाइम फ्रेम का लेवल आप डिसाइड कर लो अपना, जहां से भी आपको लग रहा है कि ये इंपॉर्टेंट है या आपको सेटिस्फाई कर रहा है वो लेवल, आप मार्क करो और वहीं पर अपनी कोई भी बुलिश फॉर्मेशंस देख लो। एक मदर कैंडल हो गई, मदर कैंडल ने जैसे ही आपके लेवल्स पर ब्रेकआउट किया, देखिए अब यहाँ पर अपना कोई इंपॉर्टेंट लेवल है डे टाइम फ्रेम पर तो ऑलरेडी हम लोगों ने डिसाइड कर रखा है, और ये अपना लोअर टाइम फ्रेम पर हमें एक मदर कैंडल दिख गई। जैसे ही इस मदर कैंडल का ब्रेकआउट आपको डाउन साइड की तरफ दिखे, जैसे ही मदर कैंडल का ब्रेकआउट आपको दिख रहा है, आप अपना trade एग्जीक्यूट कर दो, इसी जगह पर अपना trade एग्जीक्यूट कर दो और जो स्विंग्स हो वहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगा दो। देखिए सीखना बहुत ज़रूरी होता है, सीखोगे नहीं तो आप लॉस करते रहोगे, सीखोगे नहीं तो जो गलतियाँ रोज़ रोज़ कर रहे हो कंटिन्यू वो गलतियाँ करते रहोगे। तो इसीलिए प्रयास करो जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की कोशिश करो। जो वीडियोस हम डेली के डेली अपलोड करते हैं आप इसको देखो, फ्री वीडियो से आप बहुत कुछ सीख सकते हो, लेकिन सीखना ज़रूरी होता है। सीखोगे तो काफ़ी अच्छे अच्छे आप trade एग्जीक्यूट कर पाओगे। बिकॉज अपनी जो कैपिटल होती है, कैपिटल को बस आप सेव कर ले जाओ और लॉसेस की जो लिमिट होती है ना उसको अगर हम लोग कंट्रोल में कर लें तो प्रॉफिट ऑटोमेटिक होंगे। क्लियर है? ज़्यादा स्ट्रेस नहीं करेंगे बातों को। तो यहाँ पर अपनी एक चीज़ बन गई। अब ये मदर कैंडल का हमने आपको जस्ट एग्जांपल दिया, जस्ट एक एग्जांपल दिया। इसी मदर कैंडल की जगह पर आपको इंगल्फिंग मिल सकती है, इंगल्फ कर ले प्राइस को पूरी तरह से, है ना। ये भी एक बेरिश इंगल्फिंग, बुलिश इंगल्फिंग आप लोगों ने सुना होगा। तो जैसे ही प्राइस आपको ब्रेकआउट दिखाए डाउन साइड की तरफ, यहाँ पर आप अपना trade एग्जीक्यूट करो और जो स्विंग होते हैं वहाँ का स्टॉप लॉस लगाओ और रिट्रेसमेंट पर एंट्री लेने के बाद में बने रहो इसके अंदर। तो इस तरह से कोई भी trade अगर हमें एग्जीक्यूट करना है तो अपना एक लेवल हमें निकाल लेना, उस लेवल के पास में अगर शॉर्ट करना है तो बेरिश फॉर्मेशन फाइंड करो, बेरिश फॉर्मेशन के ब्रेकआउट पर एंट्री ले लो। बाई करना बुलिश फॉर्मेशन का वेट करो, बुलिश फॉर्मेशन के ब्रेकआउट पर अपना trade एग्जीक्यूट कर दो। ये बहुत नॉर्मल नॉर्मल सी चीज़ें, जैसे हम अपना trade अगर एग्जीक्यूट करना चाहते हो तो ऐसे कर सकते हैं और बहुत एक कह सकते हैं शुरुआती स्टेज में आपको ये बहुत हेल्प कर जाएंगे। अदरवाइज हर बार हम ऐसे trade एग्जीक्यूट नहीं करते जैसे हमने आज किया है। आज हमने मदर कैंडल के थ्रू अपना trade एग्जीक्यूट किया। वैसे अपनी फॉर्मेशंस हैं, अपनी फॉर्मेशंस जहाँ पर बनती हैं वहाँ से अपना trade एग्जीक्यूट करते हैं। वॉल्यूम्स के अपने कंफर्मेशंस होते हैं, हम लेते हैं वहाँ पर अपने वॉल्यूम्स के कंफर्मेशंस, तब trade एग्जीक्यूट करते हैं। जैसे चंबल फर्टिलाइजर हो गया, ड्राइंग्स को रिमूव करते हैं, अभी चंबल फर्टिलाइजर की तरफ चलते हैं। देखिए मार्किंग्स को करते हैं रिमूव, सारी मार्किंग्स हम हटा देते हैं। हमने आपको मार्क क्या करके दिया था, अपने कुछ ये वाले पॉइंट्स मार्क करके दिए थे कि इसके ऊपर हम सिर्फ और सिर्फ अपने बाइंग की एक्टिविटीज़ फाइंड करेंगे, है ना। ब्रेकआउट हुआ, एक्चुअली ये वाला ब्रेकआउट हो चुका था, अच्छे खासे VOLUME आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, काफ़ी अच्छे VOLUME आए थे और प्राइस का अपना ये एक सपोर्ट एरिया बन चुका था बिकॉज ये थ्री फिफ्टी सेवन रुपीज़ का अपना इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब आप इसको बैक करोगे तो इसी लेवल पर आपको काफ़ी अच्छे अच्छे रेजिस्टेंस और रिजेक्शन पॉइंट दिख जाएंगे चंबल फर्टिलाइज़र के अंदर। हमने क्या किया कि जैसे ही प्राइस ने अप साइड का मूव दिखाया, एक स्विंग बना नीचे और ये हुआ अपना ब्रेकआउट। अब हमें अपनी एंट्री के कंफर्मेशन चाहिए थे। हमने क्या किया कि जैसे ही प्राइस नीचे की दिशा में आया, आपको ये कैंडल दिख रही होगी, बुलिश कैंडल, ये वाली कैंडल। इसने एक्चुअली किया क्या था, एक मदर कैंडल की फॉर्मेशन बना दी। अब इस मदर कैंडल का ब्रेकआउट जैसे ही अप साइड की तरफ हुआ, यहाँ पर जैसे ही अप साइड की तरफ हुआ, इस जगह पर हमने रिट्रेसमेंट पर अपनी एंट्री ली थी, रिट्रेसमेंट पर अपनी एंट्री ली और जो स्टॉप लॉस था इस ग्रीन वाली कैंडल के जस्ट लो पर हमने अपना स्टॉप लॉस लगा दिया था, बच गया था। क्योंकि यहाँ पर जब देखिए प्राइस नीचे की तरफ गिर रहा था ना, तो वॉल्यूम्स भी इसकी गिरती चली जा रही थी। ये देखिए प्राइस हमारा गिर रहा है और वॉल्यूम्स भी मेरी गिर रही थी लगातार। हालांकि प्राइस गिर तो रहा है बट ये इतना स्ट्रांग नहीं है। और सपोर्टिव एरिया हमारे कौन से बनते हैं, ये वाले। तो ये एरिया अपना एंट्री का पॉइंट बना, स्टॉप लॉस ये बना, बिकॉज इसके नीचे आप कहीं पर भी स्टॉप लॉस लगा दो, अगर प्राइस आपकी इस ग्रीन वाली कैंडल, इस जिसमें VOLUME आई है, अगर इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे अगर आया तो फिर ये नीचे निकल जाएगा। आप कहीं पर भी स्टॉप लॉस लगाओ वो हिट हो ही जाएगा। तो इस तरह से हमने आज क्या किया था, अपने एंट्री के कन्फर्मेशन लिए थे। फिर से हम क्लियर कर दें, देखिए ये अपना लेवल था, इसके ऊपर हमें अपनी एंट्री के कन्फर्मेशन चाहिए थे। अब हम देख रहे थे कि एक बुलिश फॉर्मेशन हमें दिख जाए और एक सही जगह पर दिखे, तो ये कैंडल हमको नजर आई। जैसे ही प्राइस ने ब्रेकआउट दिखाया अपसाइड की तरफ, यहाँ पर अपनी एंट्री और इस ग्रीन वाली कैंडल के जस्ट लो पर हमने अपना स्टॉप लॉस लगाया और एंट्री ले ली। अब बारी थी trade एग्जीक्यूट करने की। trade एग्जीक्यूशन के लिए हमने अभी आपको क्या दिखाया था कि देखिए कुछ एक लाइंस कंट्रोल जेड करते हैं, हम्म, सारी लाइंस को हमने डिलीट कर दिया है। यहाँ पर एंट्री और स्टॉप लॉस समझ में आ गया एक्चुअली। अब देखिए ये कुछ लेवल्स थे जो कि हमने मॉर्निंग में ही मार्क कर रखे थे अपने, 357, थ्री से, अ, 375, 370, इसके बाद में 365, ये अपना पॉइंट था टारगेट बुक करने का 365। हमें यहाँ पर एक्चुअली अपने टारगेट्स बुक करने थे, बट जब हमने देखा कि यहाँ पर वॉल्यूम्स आपकी थोड़ी थोड़ी ड्रेन हो रही हैं, यहाँ पर देख रहे हैं वॉल्यूम्स आपकी ड्रेन हो रही हैं, नीचे की तरफ वॉल्यूम्स आ रही हैं, और जैसे प्राइस ने हमारे लेवल को टच किया इसके अंदर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गई। मतलब थ्री सिक्सटी फाइव रुपीज़ का ये जो लेवल है ये कहीं ना कहीं अपनी इंपॉर्टेंस शो कर रहा था। हमने क्या किया कि इस कैंडल के बन जाने के बाद में थोड़ा सा बफर दिया और बफर देकर के यहाँ से चुपचाप हमने अपनी एग्जिट मार दी, क्योंकि टाइम भी काफ़ी सारा हो चुका था, दो बजकर के पंद्रह बीस मिनट हो चुके थे। तो यहाँ पर हमने अपना जितना भी trade वगैरह चला था सारा का सारा एग्जिट मार दी थी। ओके, अब इसके ऊपर जो हमारे लेवल्स बन रहे थे वो थ्री सेवेंटी के और थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज़ के बन रहे थे। अब ये थ्री सेवेंटी, थ्री सेवेंटी फाइव क्या है, एक्चुअली ये राउंड नंबर्स होते हैं। ये आप देखोगे ये ओपन इंटरेस्ट, जैसे चंबल फर्टिलाइजर का ओपन इंटरेस्ट आपको हर दस रुपये पर मिल जाएगा, तो तीन सौ सत्तर रुपये, तीन सौ सत्तर रुपये इसका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और तीन सौ सत्तर के नीचे तीन सौ साठ रुपये, अट्ठावन, उनसठ और ये साठ। अब साठ रुपये का जैसे इसने ब्रेकआउट देखिए दिखाया, थ्री सिक्सटी रुपीज़ का ब्रेकआउट, थ्री सिक्सटी के ऊपर हमारा अगला लेवल कौन सा था, थ्री सिक्सटी फाइव। ये देख रहे हैं थ्री सिक्सटी को प्राइस ने कितने हैवी VOLUME के साथ ब्रेकआउट कर दिया, एंड ब्रेकआउट कर देने के बाद में थ्री सिक्सटी फाइव रुपीज़ का नेक्स्ट लेवल, तो वो वहाँ पर अपने थ्री सिक्सटी फाइव रुपीज़ तक पहुँचा। यहाँ तक देखिए, और यहाँ पर अपने प्रॉफिट्स हमने बुक कर लिया। तो ओवरऑल लोअर टाइम फ्रेम पर जो भी अपनी फॉर्मेशंस थी और जैसे अपने trade एग्जीक्यूट किया और जैसे अपना प्रॉफिट बुक किया, वो सारी की सारी चीज़ें हमने आपको दिखा दी। अब एक नज़र हम घुमा लेते हैं डे टाइम फ्रेम के लेवल पर। देखिए जो भी चीज़ें चल रही हैं, प्रॉफिट होना या जैसे कि लॉस वगैरह सब चलता रहता है। अभी भी हमने बताया और हम फिर से आपसे बोल रहे हैं, ये सारी चीज़ें, लॉस हो गया तो अपने आप को डीमोटिवेट नहीं करना है, या फिर प्रॉफिट हो रहा है तो उसको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में आकर के अगले ही दिन क्वांटिटीज़ इंक्रीज नहीं कर देनी है। हम अक्सर ये बात बोलते रहते हैं कि हमारा अपना एक रूल या रेगुलेशन आप बोल सकते हो है, जिस दिन वो कंप्लीट हो गया हमारा टारगेट, हम ऑप्शन की तरफ शिफ्ट हो जाएंगे। ऑप्शन के ऊपर भी हम trade एग्जीक्यूट करके दिखाएंगे। लेकिन हाँ, जब हम ऑप्शन के ऊपर आएंगे तो हो सकता है इतना बड़ा बड़ा आपको रेशियो ना मिले, वन इशू थ्री फोर फाइव इतना सब बड़ा बड़ा ना मिले। हाँ, वो डेज के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको बड़े रेशियोज मिल रहे हैं, लेकिन ऑप्शंस के ऊपर हम इतना होल्ड नहीं कर सकते। हालांकि देखेंगे वो तो मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है ना, किसी दिन अच्छा मूव है तो अच्छा मिल जाएगा। बिकॉज जो हमारी प्रैक्टिस अभी चली इसमें हम देख पा रहे हैं कि वन इस टू थ्री फोर या फाइव हमें ठीक है मिल रहा है ऑप्शंस के अंदर, लेकिन वो एक मूवमेंट में हो रहा है। लेकिन जब हम उसको होल्ड कर ले जाते हैं तो प्रीमियम मेरा डीके होने लगता है और वही जो मेरा बड़ा रेशियो होता है फाइव तक जो हम पहुँचे वो कम होने लगता है धीरे धीरे। तो ये सब प्रैक्टिस का हिस्सा है। जिस दिन हमारे इधर टारगेट्स कंप्लीट होते हैं हम ऑप्शंस की तरफ आएंगे तो वहाँ पर मिलेगा। लेकिन stocks में क्या होता है कि मेरे स्टॉक अगर एक लेवल पर नहीं तो दूसरा हमको हमारे लेवल पर मिल जाएगा, अगर वो लेवल पर नहीं हो तो तीसरे लेवल पर मिल जाएगा। लेकिन डेरिवेटिव्स में क्या होता है, ज़रूरी नहीं है कि निफ्टी हमको हमारे रोज़ इंपॉर्टेंट लेवल पर मिले ही मिले। और अगर हमें डेरिवेटिव्स को trade करना तो बड़े प्रॉफिट्स हम उसके अंदर रोज़ रोज़ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है। फिलहाल ये सब सारी बात की चीज़ें बात की बातें हैं। अभी देखिए चंबल फर्टिलाइज़र हो गया, जैसे चंबल फर्टिलाइज़र में आपको यहाँ पर एक स्विंग दिख रहा होगा, है ना। अब सारी मार्किंग्स को हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं, अब साइड के रहने देते हैं। ये मेरा एक स्विंग एरिया है। अब यहाँ पर स्विंग पर क्या हुआ था, ये देखिए, एक लो एक हाई, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई। VOLUME इंक्रीज होने के बाद में प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिर गया। अब आप एक काम करो, जस्ट ये जो ग्रीन वाली कैंडल है ना जिसने स्विंग हाई लगाया, आप इसका लो मार्क कर लो, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि यहाँ हो क्या रहा है। समझ पा रहे हैं कुछ? जैसे प्राइस हमारा जिस तरह से नीचे की तरफ गिरा है, यहाँ पर देखिए एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी और इस रेंज का ब्रेकआउट प्राइस ने नीचे की तरफ किया है यहाँ पर, बट वॉल्यूम्स गिर रही हैं। ये वाली जो VOLUME है ये अचानक से बढ़ गई और प्राइस हमारा नीचे की तरफ है। अब आपको क्या लग रहा है, अगर वॉल्यूम्स ने एक हाई VOLUME के साथ किसी एक लेवल का ब्रेकआउट किया तो वो नीचे गिर जाना, ये नीचे गिर जाता अगर VOLUME आई है तो ये ऊपर क्या करने जा रहा है। और अगर ऊपर जा भी रहा है तो हो सकता है कि किसी तरह का कोई ट्रैपिंग चल रही हो। एक दिन गया ऊपर, अगले दिन नीचे की तरफ गिर जाए, बट ये फिर नहीं गिरा। इसने किया क्या है कि जैसे ही प्राइस ने एक सपोर्ट लिया, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज होने लग गए। मतलब प्राइस VOLUME को इंक्रीज करते हुए अपसाइड की तरफ जा रहा है। हमें मतलब नहीं है कि प्राइस कहाँ पर भी चला जाए, हमें मतलब नहीं है। हमारा इसके अंदर इंटरेस्ट तब होता है जब ये हमको हमारी इंपॉर्टेंट लेवल पर मिलता है। तो जैसे ही प्राइस हमको हमारे स्विंग पर मिला, अब आप फाइव मिनट पर आ जाओ, प्राइस ने इस एक जगह पर अपना स्विंग बनाया और इस स्विंग का ब्रेकआउट कर दिया अपसाइड की तरफ, ये वाला एरिया है ना, यहाँ पर प्राइस ने एक ब्रेकआउट कर दिया अपसाइड की तरफ।
इसके टाइम फ्रेम पर।
अब यहाँ पर हमें चाहिए था अपनी एंट्री के कन्फर्मेशन। तो देखिए जो अपनी ये ब्लैक वाली लाइन है वहीं पर हमने अपनी एंट्री के कन्फर्मेशन ली। प्राइस ने जैसे ही अप साइड की तरफ अपना ब्रेकआउट दिखाया, हमने एक स्टॉप लॉस लगाया और जितने भी प्रॉफिट्स वगैरह थे, अभी जैसा हमने बताया कि थ्री सिक्सटी फाइव रुपीज़ के जो लेवल था ये अपना प्रॉफिट बुकिंग का एरिया था। तो जैसे ही प्राइस यहाँ पर हमको दिखा, क्योंकि 360 का एरिया ये क्रॉस कर चुका था ना, अगले रेजिस्टेंस कौन से बनते हैं इसके थ्री सिक्सटी फाइव रुपीज़ के, तो वहाँ पर जाकर के जितने प्रॉफिट्स थे सारे हमने बुक कर लिए, बिकॉज एक स्पीड में प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया। तीन कैंडल्स में इसने पूरा का पूरा टारगेट हमको दे दिया। ओके, ये ओवरऑल एनालिसिस थी हमारे आज के डेट की। आई होप जो भी एफर्ट है हमारा कहीं ना कहीं वो आपको एक वैल्यू दे रहा है, कहीं ना कहीं आपको प्राइस को समझने में आपको हेल्प मिल रही है। तो जितना हो सके वीडियो को अपना प्यार दिखाते रहिए, वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिए, बिकॉज इसी की उम्मीद हमें आपसे होती है कि आप वीडियो को लाइक करोगे, कमेंट्स करोगे एंड अपने फ्रेंड सर्कल में इसको जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा शेयर करोगे, बिकॉज हमारे चैनल को भी इससे काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। तो थैंक्स एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, यानी कि कल कोई भी स्टॉक अगर हमको दिखेगा एक सही लेवल पर तो हम उसको ज़रूर से ज़रूर मार्क करके आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। Thanks and we will meet again.